नमस्कार मित्रों, सद्गुरु ज्यान, अन्मूल वचन चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है नाराज हमेशा खुशियां ही होती हैं, रमों के कभी इतने नखरे नहीं होते सच्चे लोग कभी प्रशन्शा के महताज नहीं होते, क्योंकि असली फूलों को कभी इत्र लगाने की जरूरत ही नहीं होती चुप रहना भी एक तहजीब है संसकारों की, लेकिन कुछ लोग हमें बेजुबा समझ लेते हैं अब मत खोलना मेरी जिन्दगी की पुरानी किताबों को, जो था वो मैं रहा नहीं, जो हूँ वो किसी को पता नहीं उमीदों से बंधा एक जिद्धी परिंदा है इंसान, जो घायल भी उमीदों से है और जिन्दा भी उमीदों पर है जिन्दगी की किताब में धैर के कवर का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि वही हर पन्ने को बांध कर रखता है मेरी फित्रत में नहीं है किसी से नाराज होना, नाराज वो होते हैं जिनको अपने आप में घुरूर होता है गलत लोगों की परवाह करना छोड़ दो, जिन्दगी बहुत आसान हो जाएगी वहन था कि सारा बाग अपना है, तूफान के बाद पता चला, कि सूखे पत्तों पर भी हक हवाओं का था पत जड़ हुए बिना, पेड़ों पर नए पत्ते नहीं आते, कठिनाई और संघर्ष सहे बिना, अच्छे दिन नहीं आते दुनिया में समलना हम भी जानते थे, पर ठोकर भी उसी पत्तर से लगी, जिसे हम अपना मानते थे मुझे हसी आती है उन लोगों पर, जो बाहर से मेरे साथ होते हैं, और अंदर से मेरे खिलाफ यदि आपको यह चैनल पसंद आए, तो आप इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें आप अपने सुझाओ, नीक के दिये गए, इमेल आईडी पर भी सेंड कर सकते हैं धन्यवाद, आपका दिन मंगल मैं हो